तो आज शेयर करने जा रही हूँ इस तरह के कपड़े के बैग्स से एक ऐसी टिप जिसको सुनकर आप लोग बहुत खुश हो जाएँगे और आप भी इस तरीके से जो है इस इन बैग्स का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने एक कपड़े का बैग ले लिया था और इसके जो है हैंडल इस तरीके से काट लिए हैं। अब इसके जो चार पार्ट्स होते हैं ना, तो उनको सबको अलग कर लेंगे, चारों तरफ से मतलब इसको खोल लेंगे और फिर जो है हमको जो है इसके दो पार्ट्स मिल जाएँगे, ऊपर और नीचे के। बाकी चारों तरफ से इसको कट कर लेंगे, मतलब एक तरफ से तो कटा ही रहता है हैंडल की तरफ से, तो उसका जो हैंडल निकाल देंगे और तीनों तरफ से उसको काट देंगे। तो इस तरीके के बैग्स छोटे भी आते हैं, बड़े भी आते हैं। आपको जिस तरीके से इसका जिस जगह पे यूज़ करना आप उस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जो हूँ इसको आलू प्याज की टोकरी के लिए यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने थोड़े बड़े वाले लिए हैं। तो यही आज मैं आपको बताना चाह रही थी कि इसको आलू प्याज की टोकरी में आप लोग किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, ये मैं आपको दिखाऊंगी। तो अब जो है इसके एजेस थोड़े से रफ़ कट हो गए थे, तो उसको सही से मैं काट रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए दो पीस बिल्कुल कट के तैयार हो गए हैं और रेडी हो गए हैं। तो अब मैं इसको दिखाऊंगी कि मैं इसको आलू प्याज की टोकरी पे कैसे यूज़ करूँगी। तो दो पीस हम लोग को मिल गए हैं, बिल्कुल बराबर से काटें। तो इस तरीके से हम लोग आलू प्याज लाते हैं ना, तो नीचे जो है इस तरीके से जो है कचरा जमा हो जाता है, नीचे से झड़ता रहता है ऊपर से प्याज व्याज का और नीचे जमा हो जाता है। तो ये जो है कचरा इस तरीके से ज़मीन में न जमा हो, इसलिए इसको हम लोग बिछा लेंगे। देखिए मैंने एक नीचे की शेल्फ पे बिछा लिया, उस पर मैं आलू रख रही हूँ ऊपर से उठा के, और फिर ऊपर की, क्योंकि इसमें जो है जाली बनी रहती है तो जाली से जो है कचरा आसानी से झड़ता रहता है। तो इसको आप लगाएंगे तो बिल्कुल भी कचरा नहीं झड़ेगा और आपका किचन भी मैसी नहीं लगेगा और वो बहुत साफ़ सुथरा लगेगा देखने में, कोई भी गंदगी उसमें नहीं।